हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चानल फार्मसिस गाइपर यहां हम हर दिन आपके लिए अलग-अलग मेडिसीन की जानकारी लेकर आते हैं तो आज हम जिन दो मेडिसीन की जानकारी लेकर आएं वह यह वायसोलोन 20 और यह है अमनाकोटिल 20 इन दोनों में सेम सॉल्ट मिलावा है वह है प्रेटनी सॉलोन 20-Mg की मातरा में यह दोनों अलग-अलग ब्रैंड्स की मेडिसीन हैं लेकिन दोनों की यूज़स सेम होते हैं मार्केट में और भी कई तरह की मेडिसीन नुटलद हैं इस प्रेटिनिसलोन सॉल्ट के साथ लेकिन सबसे ज़्यादा प्रेस्क्राइब की जाने वाली यही दो मेडिसीन से हैं तो आज हम इन दोनों मेडिसीन के बारे में डिटेल्स में जानेंगे इनको कब लेना चाहिए किन-किन बीमारियों में इसका इस्तमाल किया जाता है इनके साइड एफेक्स से बारे हम बात करेंगे और इसका इस्तमाल कैसे करना है वो जानेंगे चुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपको हमारे दोवारा दी गई जानकारी पसंद आये तो कि उस वीडियो को लाइक ज़रुर कीजिएगा ज़ाधर ज़ाधर इस वीडियो को अपने जाननम वाले विचाएश शेयर कीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आने वाली हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे दोस्तो ये प्रेडिनिसलोन एक एस्टराइड होता है जो कई तरह की बिमारी को ठीक करने में काम आता है ये प्रेडिनिसलोन इंफ्रामेशन को कम करता है और साथ ही एलर्जीश को दूर करता है इस ओमनाकोटिल और वासलोन का इस्तमाल सीवियर एलर्जिक रियक्षन में किया जाता है allergies condition जैसे कि arthritis में, lupus में जिसमें immune system खुद के tissue पर attack करता है जिससे हमारी kidney, blood vessel, brains, hurts, lungs और skin पर bad effect बढ़ते हैं इन दोनों tablet के इस्तमाल psoriasis जैसे allergic condition में भी किया जाता है जिसमें हमारी skin itchy हो जाती है, dry patches हो जाते हैं और skin पर scales पर जाती है इन सारी allergies के symptom को ठीक करने के लिए ये omnocodyl और ये visolone के इस्तमाल किया जाता है इन दोनों tablet के इस्तमाल allergies condition में भी किया जाता है जिसमें sneezing, runny nose, face पर swelling, skin पर rashes, सांस लेने में problem या itching हो सकती है तब भी इन tablets को doctor द्वारा prescribe किया जाता है अस्तमा के prevention और treatment में भी इन tablet के इस्तमाल किया जाता है उसको ठीक करने में या prevent करने में ये दोनों tablet काफी ज़्यादा effective होती है इन tablets के इस्तमाल nephrotic syndrome के treatment में भी किया जाता है जो कि एक kidney disorder होता है उसमें बहुत ज़्यादा protein निकल जाता है urine के तरू ये nephrotic symptom kidney में होने वाले small blood vessel को damage हो जाने की वाश से होता है तो ये tablets इस nephrotic syndrome के treatment के लिए इस्तमाल की जाती है प्रेटनी सुलोन asteroid वाली tablet के इस्तमाल eyes disorder के treatment में भी किया जाता है जैसे कि refractive errors की problem में, cataracts की problem में किया जाता है जिसमें vision blur हो जाती है और cloudy window की तरह आखों के सामने लगता है optic nerve disorder में भी इसका इस्तमाल किया जाता है conjunctivitis के problem में भी इसका इस्तमाल किया जाता है या फिर diabetic eye problem में भी इसका इस्तमाल किया जाता है तो दोस्तों ये ओमनोकोट्यल और वाइसोलन कही तरह के ट्रीटमेंट के लिए इस्तिमाल की जाती है और एक जरूरी बात दोस्तों मैं जो भी जानकारी आपको दे रहा हूं ये आपके नॉलेज के लिए सिर्फ आपको कभी भी इन टैबलेट का इस्तिमाल खुद से नहीं क चाहिए वरना हमें mental disorders जैसी समस्य हो सकती है hallucination हो सकता है यानि आप ऐसी बात सुन सकते हैं या ऐसी चीज़र देख सकते हैं जो एक्च्वल में नहीं होती या फिर इसका overdose लेने से आपका mood बदल सकता है या irregular heart beat भी हो सकता है इस प्रेंट इसलोन वाली tablet के कुछ common side effect भी वाइसलोन 5 mg 10 mg 20 mg और 40 mg के साथ मार्केट में मिलती हैं इन टैबलेट का dose हर व्यक्ति के condition और severity की अकॉर्डिंगली वैरी कर सकता है जैसी भी आपकी condition होगी उसके अकॉर्डिंगली या आपको डॉक्टर दोरा प्रस्राइब की जाएगी इन टैबलेट का इस्तुमाल दिन म पैसे आशा करता हूँ आपको दी गई जानकारी पसंद आई होगी ऐसी जानकारी प्राप्ट करने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नहीं जानकारी लेकर धन्यवाद